भाई जब इंग्लिश की बात आती है तो इसमें ये चार Modal verb can, could, may और Might जो है ये स्टूडेंट्स को बड़ी दिक्कत देते हैं। तो आज के इस वीडियो लेसन में चारों Modal verb को विद एग्जांपल्स में एक्सप्लेन करने वाला हूं भाई, और आपको देने वाला हूं एक एक्सरसाइज। आप देख सकते हैं यहां पर ये 12 क्वेश्चंस दिए हुए हैं। मेरी गारंटी है कि जो भी स्टूडेंट्स इस 25 मिनट के वीडियो को पूरा एंड तक देख रहा है वो लास्ट में ये 12 क्वेश्चंस में से पूरे नंबर गेन करेगा। लेकिन पूरे सेशन को एंड तक देखना, कॉपी पेन लेकर बैठना, क्योंकि यहां पर मैं आपको जो है Can के 3 से 4 यूजेस, Could के 3 से 4 यूजेस, May के 3 से 4 यूजेस और Might के 3 से 4 यूजेस एक्सप्लेन करने वाला हूं विद एग्जांपल्स। आपको बताऊंगा कि आपका ये जो Could है ये प्रेजेंट टेंस में भी यूज होता है, पास्ट टेंस में भी यूज होता है। आपका ये जो Might है ये प्रेजेंट टेंस में भी यूज होता है, पास्ट टेंस में भी, लेकिन कैसे यूज होता है वो चीज आपको सीखनी है। इसलिए बोल रहा हूं कॉपी पेन लेकर बैठना, तो ही ये चारों के चारों Modal verb जो कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड स्टूडेंट्स को लगती है, बहुत ही ईजी तरीके से आपको समझाऊंगा। और लास्ट में ये जो क्वेश्चंस हैं ये क्वेश्चंस आपको करने रहेंगे सॉल्व। तो बहुत ही ज्यादा शानदार वीडियो बने रहे एंड तक। चलिए स्टूडेंट करते हैं सेशन को शुरू, let's get started. इन चारों Modal verb के यूजेस को समझने के लिए हम लोग यहां पर कुछ इस तरीके का एक स्ट्रक्चर जो है वो तैयार कर लेते हैं, ताकि हमको सारी चीजें जो है अच्छे से सिस्टमेटिक तरीके से प्रिपेयर्ड हो जाए। अब आप देखना यहां पर, अगर हम बात करें सबसे पहले Can की, ओके, और यहां पर मैं लिख देता हूं, मैं यहां मैं लिख रहा हूं इसका पास्ट Could, और यहां मैं लिख रहा हूं स्टूडेंट्स Might. अभी के अभी आपको ये चारों विथ एग्जाम्पल समझ में आ जाएंगे। और अगर कल को आप कोई टेस्ट दे रहे हो, अभी जस्ट आप लोगों को जो मैं क्वेश्चंस दूंगा आपसे वो यूं ही बन जाएंगे, बहुत ही आसानी से समझाऊंगा, ध्यान दीजिएगा। Can जो होता है स्टूडेंट्स, इसका मतलब जो होता है सकना होता है, अगर हम एग्जैक्ट एक मतलब इसका निकाले तो, है ना। और ये वहां यूज करते हैं जहां पर आप कोई काम कर सकते हो, आप में कोई काम करने की एबिलिटी है, आप में कोई काम करने की कैपेसिटी है, या फिर आप में कोई काम करने की पावर है, तो वहां पर आप जो है Can को यूज करते हैं। इसका उपयोग प्रेजेंट टेंस में होता है स्टूडेंट्स, और इसका स्ट्रक्चर होता है subject can V one plus object. यहां we one का मतलब होता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, है ना। तो सब्जेक्ट एस का मतलब subject can V one plus object, ये Can का यूज हो गया, हमको समझ में आ गया, है ना। ये सबसे पहला Can का यूज हो गया। बात करते हैं हम लोग इसकी पास्ट फॉर्म Could की। तो पहले हम Could को समझने की बजाय मैं चाहता हूं पहले आप मे को समझे कि ये क्या है। भाई ये भी जो है सकता है का मतलब देता है, लेकिन इसका उपयोग होता है स्टूडेंट्स किसी काम में पॉसिबिलिटी को शो अप करने में। जी हाँ स्टूडेंट, किसी काम में अगर आप पॉसिबिलिटी शो अप कर रहे हो तो वहां पर आपको जो है मे का यूज करना होता है। और इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो Can की तरह ही होता है, जहां आपने Can लिखा है वहां आपको मे लिखना होगा, इसके साथ भी वो आपकी फर्स्ट फॉर्म लगती है और फिर आता है ऑब्जेक्ट।
तो can show up करता है आपकी एबिलिटी को, कैपेसिटी को और पावर को, लेकिन मे यूज करता है किसी काम में पॉसिबिलिटी को, संभावना को। ये सबसे पहला यूज है इसका। अब हम एग्जाम्पल्स देखते हैं। मैंने माना कि मान लीजिए आपकी एक लड़का रवि है, मैंने उससे कहा कि क्या आपको स्विमिंग आती है, तैर सकते हो रवि? तो रवि ने कहा yes I can swim. I can swim मतलब मैं तैर सकता हूं। I can run, मैं दौड़ सकता हूं। I can speak English, मैं इंग्लिश बोल सकता हूं। I can go there, मैं वहां जा सकता हूं। तो यहां पर रवि में इतनी एबिलिटी है, रवि में इतनी कैपेसिटी है, रवि में इतनी पावर है कि वो ये काम कर सकता है। But on the other hand may जो है ये शो अप करता पॉसिबिलिटी को। कैसे शो अप करता है? मैंने कहा आ, आज कौन सा दिन है, तो आपने कहा it may be, be मतलब होगा, it may be Sunday today, शायद आज संडे होगा। You know आप श्योर नहीं है, आपको विश्वास नहीं, आपको यकीन नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन में आप वहां पर मे यूज कर रहे हैं। आज बारिश होगी, it may rain today. आज रविवार होगा, it may be Sunday today. यहां बी क्यों लगाया है मैंने वो आपके तौर पर, क्योंकि बी मतलब होता है होना, यहां जो वर्ब आ रही है वो होना, रविवार होगा, राइट, होना वो आ रही है, इसलिए मैंने बी लगाया। आप मे बी वाला नहीं समझे, नहीं तो कुछ लोग वो मे बी एक अलग कॉन्सेप्ट है, वो बताऊंगा मैं आपको बाद में। तो आप पहले इतना समझे, मैंने कहा रवि कहां है, तो आपने कहा शायद वो घर पर होगा, he may be at the home. He may be, be मतलब होना, कहां होना, घर पर। So he may be at the home. Kishan गया तो आपने कहा शायद वो कॉलेज में होगा, he may be at, he may be in the college, you know. तो इस तरीके से जो भी होगा या शायद हो सकता है, संभावना को दिखाने के लिए। आप हिंदी में क्या मतलब निकल रहा है, डजंट मैटर, होगा निकल रहा है कि सकता है निकल रहा है, डजंट मैटर। आपको ये याद रखना है कि मे का उपयोग जो होता है पॉसिबिलिटी को दिखाने के लिए होता है भाई। जब भी आप कुछ किसी चीज को दिखा रहे हो, जैसे मैंने कहा यार इस लैपटॉप की कीमत क्या होगी, तो आपने कहा शायद ये महंगा होगा, it may be costly. Okay guys, तो Can और मे का पहला यूज उम्मीद करता हूं समझ में आपको आ गया होगा। दोनों का उपयोग प्रेजेंट टेंस में होता है, ये भी प्रेजेंट टेंस में होता है और ये भी आपका प्रेजेंट टेंस में होता है। I hope आपको समझ में आया होगा। बात करता हूं Could की, तो भाई देखो एक चीज सीखो, Can से ही बना है Could और मे से ही बना है Might. इसका एक मतलब तो ये होगा कि Can की पास्ट फॉर्म क्या होती है, Could. तो ये जो है Can प्रेजेंट में एबिलिटी कैपेसिटी पावर को शो अप करता है, तो Could जो है किसमें एबिलिटी कैपेसिटी पावर को शो अप करेगा, आप खुद समझ जाइए पास्ट में, राइट। तो पहला, सबसे पहला यूज जो हम लोगों ने सीखा वो ये सीखा कि could is used for showing ability capacity and power in past. अब कैसे पास्ट में एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर को, मान लीजिए एक बूढ़ा आदमी है, ठीक है, उसके सामने एक नदी बह रही है, उसने उस नदी को कभी पार नहीं किया है, लेकिन वो क्या कहता है, वो क्लेम करता है कि जब मैं यंग था तब मैं इस नदी को पार कर सकता था, लेकिन अब नहीं कर सकता हूं। तो वो इंग्लिश में कहेगा when I was young I could cross this river but now I can not because I have grown old. I can not cross this river right now, but when I was young I could cross this river. So guys, the first use of the could is that it shows your ability, capacity and power in past. मतलब पास्ट में जब कोई काम आप कर सकते थे, कोई काम करने की आप में काबिलियत थी, आप में योग्यता थी, आप में शक्ति थी, पावर थी, तो वहां पर आप Could use करते हैं। This is very much important कि आपको यह पता होना चाहिए। वहीं दूसरी ओर इसके एक और यूज होता है जिससे Could हैव बनता है। Let me explain you the difference between could and could have. Could have वहां यूज होता है जहां पर कोई काम हो सकता था लेकिन नहीं हो पाया। अब आप कहोगे सर ये Could का मतलब भी तो सकता था होता है। बूढ़े आदमी ने कहा कि मैं इस नदी को पार कर सकता था लेकिन अब नहीं कर सकता हूं, तो ये सकता था किसकी बात कर रहा है Could? जो काम आप पास्ट में कर सकते थे लेकिन अब उसे नहीं कर सकते। लेकिन Could हैव कहां यूज होता है? जब कोई काम आप कर सकते थे लेकिन आप नहीं कर पाए। जैसे आपने कहा कल मैं वहां जा सकता था, आप लेट आए, तो मैं आपसे क्या कहूंगा, आप समय पर आ सकते थे। अगर आप समय पर आ जाते तो आप एग्जाम दे सकते थे, राइट। तो ऐसी जो सिचुएशन है उसके लिए आपको Could हैव लगाना। आप समय पर आ सकते थे, you could have come on time, आप उससे मिल सकते थे, you could have met him, आप वहां जा सकते थे, you could have gone there. तो वहां पर आप Could हैव लगा रहे हो। लेकिन Could जो यूज होता है वो इसके लिए यूज होता है, जैसे मान लीजिए जब आपने कहा कि जब मैं फिफ्थ स्टैंडर्ड में था मैं इंग्लिश बोल सकता था लेकिन अब नहीं बोल सकता हूं। When I was in fifth standard I could speak English. वहां आप ये नहीं कहोगे कि I could have spoken English, एक गलत हो जाएगा, क्योंकि आप ये बता रहे हो कि मैं इंग्लिश बोल सकता था जब मैं फिफ्थ क्लास में था, मतलब उस टाइम पर आप में क्या थी, एबिलिटी थी इंग्लिश बोलने की, आप में कैपेसिटी थी इंग्लिश बोलने की। यहां पर मैंने देखा स्टूडेंट काफी ज्यादा Could और Could हैव को लेकर कंफ्यूज होता है। अगर अभी भी समझ में नहीं आया वीडियो को रिवर्स करना, फिर से सुनना सारी चीजें जो मैंने पढ़ाई है। मैंने क्या बताया आपको, मैंने बताया कि Could जो है पास्ट की एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर के लिए यूज होता है, लेकिन Could हैव यूज होता है कोई काम पास्ट में हम कर सकते थे लेकिन नहीं कर पाए। कल छुट्टी थी, आप यहां आ सकते थे, yesterday it was holiday, you could have come here, आप उससे मिल सकते थे, you could have met him. तो Could हैव लग रहा है, मतलब कोई काम आप कर सकते थे लेकिन नहीं किया आपने, गलती आपकी करना चाहिए था। तो ऐसी सिचुएशन में Could हैव को लगाते हैं।
आई होप आपको Can, May और Could के प्राइमरी जो यूजेस है वो समझ में, अभी इनके और भी सेकेंडरी यूजेस है। मे के तीन से चार यूजेस है, Can के दो से तीन यूजेस है, Could के जो है तीन से चार यूजेस है और Might के भी दो से तीन यूजेस है। लेकिन अभी मैं सिर्फ आपको प्राइमरी यूजेस बता रहा हूं। पहले आप प्राइमरी यूजेस समझ लो कि इनको प्राइमरी यूजेस इनके एक्चुअल में क्या है, ताकि आपको जो है सारी चीजें क्लियर, क्रिस्टल क्लियर हो जाए। बात करता हूं Might का पहला यूज। तो बस जैसे कि आप देख सकते हैं कि भाई मे का पास्ट क्या बना, Might बना। तो एक तो ये चीज हमारे दिमाग में क्लिक हो ही जानी चाहिए कि भाई इसका उपयोग जो है पास्ट में होता है, लेकिन ये इसका प्राइमरी यूज नहीं है स्टूडेंट। इसका प्राइमरी यूज माना जाएगा प्रेजेंट में ही, लेकिन यूज होगा पॉसिबिलिटी में, लेकिन पॉसिबिलिटी कैसी, कम। तो मैं यहां पर लिखना चाहूंगा प्रेजेंट टेंस। अब देखो अभी तक आपने जितने modals पढ़े हैं उसमें ये मोडाल Could पास्ट में यूज हुआ है, ये भी प्रेजेंट में यूज हुआ है, ये भी प्रेजेंट में यूज हुआ है और Might भी प्रेजेंट में यूज हुआ है, लेकिन पॉसिबिलिटी, और पॉसिबिलिटी भी less than fifty percent, come on, less than fifty percent, और इसमें पॉसिबिलिटी मोर देन फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट। जब पॉसिबिलिटी ज्यादा होगी तो आप मे लगाएंगे, जब पॉसिबिलिटी कम होगी तो आप Might लगाएंगे। कम ऑन, जब पॉसिबिलिटी ज्यादा होगी तो आप मे लगाएंगे, जब पॉसिबिलिटी कम होगी तो आप Might लगाएंगे। This is the difference guys between may and might. Okay, ज्यादा पॉसिबिलिटी के लिए मे है, कम पॉसिबिलिटी के लिए Might है। जैसे मैंने कहा शायद ही आज बारिश होगी, इट Might रेन टुडे, शायद ही वो आज आएगा, ही Might कम टुडे, शायद ही ये सस्ता होगा, इट Might बी चीप, शायद ही, बहुत कम पॉसिबिलिटी। अगर ज्यादा पॉसिबिलिटी की ये सस्ता होगा, खरीदो मत, ये सस्ता होगा, don't buy it, it may be cheap, it may be cheap, you know, लेकिन शायद ही ये सस्ता होगा, कम पॉसिबिलिटी है, it might be cheap. So this is the difference between may and might. I hope आप समझ रहे होंगे मे का उपयोग ज्यादा पॉसिबिलिटी के लिए। जैसे मैंने कहा उसे कॉल मत करो, वो घर पर होगा, don't call him, he may be at the home. तो पॉसिबिलिटी बताई आपने, ज्यादा पॉसिबिलिटी, शायद ही वो घर पर होगा, he might be at the home because at that time he doesn't stay at home, so I don't think he might be at the home. He might be at the home मतलब शायद ही वो घर पर होगा, कम पॉसिबिलिटी बता रहा हो, तो आप किसको यूज करेंगे भाई, Might को यूज करेंगे। तो यहां पर आप देख लो सारी चीजें आपके सामने लिखी हुई है। Can को कैसे यूज करना है, Could को कैसे यूज करना है, मे को कैसे यूज करना है, Might को कैसे यूज करना है, और इनके प्राइमरी यूजेस मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए। Let's talk about the second uses of it. इनके दूसरे अदर यूजेस के बारे में हम लोग बात करते हैं। के सेकंड यूजेस पर चलते हैं हम लोग। ये रहा Can, ये रहा Could, ये रहा मे और ये रहा आपका Might. हम लोगों ने इनके प्राइमरी यूजेस देख लिए। सेकंड यूजेस की हम लोग बात करें तो कैन का उपयोग जो है आप कहीं पर श्योरिटी दिखाते हैं, ठीक है, तो भी आप इसका यूज जो है करते हैं। श्योरिटी दिखाने के लिए, निश्चितता दिखाने के लिए कि भाई मैं ये कर ही सकता हूं, I can do it, you know. और आप इससे प्रश्न भी किसी से करते हैं तो आप कुछ इस तरीके से इसमें प्रश्न भी पूछते हैं सामने वाले से, can you do it, can you go there, can you help me. आप सामने वाले से पूछते हैं कोई प्रश्न, तो आप वहां पर कैन को बिल्कुल आप यूज करें, बातचीत में यूज करें, लिखने में यूज करें। आप किसी से कोई चीज ले रहे हैं तो आप उससे पूछेंगे, रिक्वेस्ट नहीं, रिक्वेस्ट के लिए हमारे पास दूसरे वर्ड है, मैं बताऊंगा आपको कैसे उनको यूज करना, लेकिन ये एक सिंपल तौर पर बोला जाता है। Uh, क्या आप ये काम कर सकते हैं, can you do this work, मतलब सामने वाले की आप एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर को देखना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं, तो वहां पर आप कैन से प्रश्न करते हैं। फिर can you do this work, क्या आप ये काम कर सकते हैं, can you go there, क्या आप वहां जा सकते हैं, can you help me, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, मतलब आप मदद, मेरी मदद करने के लायक हो, कैपेबल हो, एबल हो, नहीं हो, तो आप कैन से प्रश्न करेंगे, है ना। रिक्वेस्ट करेंगे तो उसके लिए अलग सिचुएशन में बताता हूं मैं आपको। तो ये आपका हो गया कुछ इस तरीके से। लेकिन वही दूसरी ओर कुड का जो ये यूज है ये आप प्रेजेंट टेंस में है। इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से आएगा, कुड पहले आएगा, इसके बाद सब्जेक्ट आएगा, V1 plus object, और सब्जेक्ट में भी सेकंड पर्सन you आपको यूज करना है। इसका उपयोग होगा रिक्वेस्ट में। जी हाँ स्टूडेंट, जब आप सामने वाले से किसी से कहेंगे कोई चीज, क्या आप दो मिनट वेट कर सकते हैं, could you wait for two minutes, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, could you help me, क्या आप मुझे ये दे सकते हैं, could you give me, you know. तो आप जो है सामने वाले से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन यदि आप जो है रिक्वेस्ट फर्स्ट पर्सन आई और वी के केस में कर रहे हैं तो फिर आपको वहां पर कुड की बजाय क्या यूज करना है, मे। जैसे क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूं, मैं हेल्प यू, क्या मैं आपकी बगल में बैठ सकता हूं, मैं सिट बिसाइड यू, क्या मैं आपका लैपटॉप यूज कर सकता हूं, may I use your laptop. लेकिन जब आप बोलोगे क्या आप यहां आ सकते हैं, could you come here, क्या आप मुझे आपका पेन दे सकते हैं, could you give me your pen, मतलब आप अगर यू से रिक्वेस्ट करोगे तो कुड लगाइए, और आई और वी के साथ यूज कर रहे हैं तो रिक्वेस्ट करने में आपको मे यूज करना ज्यादा सही रहेगा, ज्यादा सही माना जाएगा और मे ही यूज होता है, राइट। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें। क्या मैं अंदर आ जाऊं, मे आई कम इन, क्या मैं यहां बैठ जाऊं, मे आई सीट here, क्या मैं आपका सेलफोन ले लूं, may I take your cellphone, क्या आप मुझे आपका सेलफोन दे सकते हो, could you give me your cellphone. कितना अच्छे वर्ड है देखो। तो सामने वाले से बोल रहे हो ना तो कुड यू, और अगर आप खुद उसमें इन्वॉल्व हो फर्स्ट पर्सन तो मे आई मे we, sir क्या हम लोग जा सकते हैं, सर मे वी गो। आप दो तीन चार लोग हैं तो आप क्या कहेंगे, may we go, may I go नहीं, मे वी गो। आप चार पांच लोग की ओर से आप अब पूछ रहे हो कि क्या सर हम लोग जा सकते हैं, तो आप कहेंगे मे वी गो। तो ये आपका सेकंड यूज है, ये आपका सेकंड यूज है, ये आपका कैन का सेकंड यूज है। इसी तरीके से स्टूडेंट माइट का भी अपना एक यूज है।
अभी Might का प्राइमरी यूज क्या बताया था मैंने आपको कि इसका उपयोग आप जो है पॉसिबिलिटी में करते हैं। जब पॉसिबिलिटी लेस देन 50% होती, कम पॉसिबिलिटी होती है, तो वहां पर क्या यूज करते हैं आप, Might यूज करते हैं। इसी तरीके से Might का एक यूज है कि भाई मे जो है इसकी ये क्या है, पास्ट फॉर्म है, राइट। तो Might का एक यूज ये भी माना जाएगा कि जब पहला सेंटेंस पास्ट का आएगा, जैसे देखो he said that it blank be done, ठीक है, he said that, उसने कहा कि ये काम किया जा सकता है, पॉसिबिलिटी दिखा रहा है। अब आपके पास ऑप्शन है मे और दूसरा है Might. आपको आंख बंद करके यहां पर पहला सेंटेंस लिखा हुआ है क्या, सेड, तो आपको यह देखना है कि जब पहला सेंटेंस पास्ट का तो आने वाली पास्ट के यहां पर मे नहीं आएगा स्टूडेंट्स, आपको आंख बंद करके यहां पर Might यूज करना है। तो आपका सेंटेंस बनेगा he said that it might be done, उसने कहा कि यह काम किया जा सकता है। तो अब आप कहोगे सर ये तो सकता है का मतलब दे रहा है, फिर आपने यहां मे क्यों नहीं लगाया, Might क्यों लगाया? वो इसलिए लगाया क्योंकि पहला सेंटेंस किसका है, पास्ट का है। अगर पहला सेंटेंस पास्ट का आ रहा तो मे का Might, Can का Could, विल का वुड, शैल का शुड, हियर का देयर, नाउ का देन हो जाता है। क्योंकि अब ये सिचुएशन डायरेक्ट स्पीच में नहीं लिखी है, इनडायरेक्ट स्पीच में लिखी है, दैट इज वाई मे की बजाय आपको Might लगाना होगा। यही Might का सेकंड यूज है भाई। आई होप आपको समझ में आया होगा what I am teaching you. तो भाई ये था Might का सेकंड यूज। अब देखो हमने फर्स्ट यूज को समझा है ना, फर्स्ट यूज आप लोगों को सबको समझ में आया कि Can जो है प्रेजेंट में यूज होता है, मे जो है ये भी प्रेजेंट में यूज होता है, Could पास्ट में यूज होता है और Might जो है ये प्रेजेंट में यूज होता है। इनके क्या यूज है वो हमने देखे कि भाई ये एबिलिटी कैपेसिटी पावर को प्रेजेंट में, ये एबिलिटी कैपेसिटी पावर को पास्ट में, ये पॉसिबिलिटी को मोर देन 50% प्रेजेंट में, ये पॉसिबिलिटी को लेस देन 50% Might, है ना। इसके बाद हमने इसके सेकंड यूजेस देखे। अब हम बात करते हैं इनके थर्ड यूजेस की। तो जब बात आती है थर्ड यूजेस की तो यहां पर आप लोग एक चीज दिमाग में क्लिक कर ले कि Can के थर्ड यूजेस वही रहेंगे, Could के थर्ड यूजेस चेंज होंगे। मैं बताता हूं कैसे आपको यूज करना है। मे का थर्ड यूज बिल्कुल आपको समझ में आना चाहिए और Might का भी आपको थर्ड यूज समझ में आना चाहिए। हम डायरेक्ट बात कर रहे हैं Could की, तो Could का जो आपका थर्ड यूज है स्टूडेंट वो कुछ इस तरीके से है कि आप इसको यूज करते हैं जब ये मीनिंग देता है सका, सकी, सके, ये इसका मतलब भी देता है। जैसे देखो मैं वहां जा सका, आई Could गो देयर, मैं यहां आ सका, आई Could कम हियर. आप बोलोगे sir I Could come here, मैं यहां आ सकता था, ये भी तो मतलब निकल रहा है। आपको बता दूं कोई काम सक्सेसफुली हो पाया या हो सका तो उसके लिए भी आप जो है Could को यूज करते हैं। Point to be noted, could की पहले स्पेलिंग और सही प्रोनाउंसिएशन पर आपको ध्यान देना, C O U L D, it's a could, right? It, the L is silent over here, that's why we don't uh, have to pronounce it. The exact pronunciation of could is could, could, okay? So <clears throat> कोई भी काम आप कर सके, जैसे लास्ट नाइट I could go there, कल रात को मैं वहां जा पाया। I could meet him, मैं उससे मिल पाया। I could help him, मैं उसकी मदद कर पाया। I couldn't help him, I wanted to help him but I couldn't, मैं उसकी मदद करना चाहता था लेकिन मैं उसकी मदद नहीं कर पाया। तो यहां पर आपने किसको यूज किया भाई? Could को यूज किया। अभी आप जब एक्सरसाइज सॉल्व करोगे ना तो आपको सारी चीज समझ में आती जाएगी अपने आप। ऐसे ही मे का जो उपयोग होता है स्टूडेंट्स, एक एक्सक्लेमेट आपका जो है ऑप्टेटिव सेंटेंस में होता है। अब आप देख लो ऑप्टेटिव सेंटेंस होते क्या हैं, ये भी समझ लो आप। ऑप्टेटिव सेंटेंस जैसे आप किसी से कहें मे you live long, आप ईश्वर करे आप खूब जिए, मेरा भाई अच्छे नंबरों से पास हो जाए, may my brother pass with good marks, ठीक है। तो ये सारी सिचुएशंस आपकी क्या है, ऑप्टेटिव सेंटेंस की है। ईश्वर करे आप ये काम को कर लो, may you be able to do this work, right. ईश्वर करे आप अच्छे नंबरों से पास हो जाए, may you pass with good marks, you know. तो जहां पर हम अच्छी किसी के लिए दुआएं कर रहे हैं, अच्छी इच्छाएं व्यक्त कर रहे हैं, तो वहां पर भी आप सेंटेंस के बिगनिंग में मे को यूज करते हैं। लेकिन याद रखना मे अगर आगे आ गया तो क्वेश्चन मार्क नहीं लगाना है। ये आपका एक ऑप्टेटिव सेंटेंस है और ऑप्टेटिव सेंटेंस के लास्ट में इस तरीके का मार्क लगेगा, इसको देखकर भी आप पहचान सकते हैं, राइट। तो ये यूजेस हो गए। इसी तरीके से स्टूडेंट Might के जब यूजेस की बात करते हैं तो Might को हम लोग कभी-कभी कुछ केसेस में रिक्वेस्ट करने में भी यूज कर सकते हैं, जिसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बनता है, ठीक है। आप जब किसी से कहते हो कि क्या आप दो मिनट वेट कर सकते हैं, तो could you wait for two minutes, और on the place of could sometimes you can also use might, might you wait for two minutes, right. But let me tell you, आपको ज्यादातर रिक्वेस्ट करने में अगर you subject आ रहा तो Could का यूज करना चाहिए इंस्टेड ऑफ Might, क्योंकि Could ज्यादातर बोला जाता है और Could को सही माना जाता है, लेकिन कुछ स्पीकर्स Might भी यूज करते हैं, that's why मैंने वो Might का यूज भी आपको बता दिया। तो यहां पर स्टूडेंट्स मैंने आप देख सकते हैं Can के यूजेस, May के यूजेस, Could के यूजेस और Might के यूजेस जो है सभी के दो दो तीन तीन यूजेस आपको एक्सप्लेन किए। अब आपको लेकर चलता हूं मैं एक्सरसाइज की ओर। सो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं यहां पर ये ट्वेल्व क्वेश्चंस आपको दिए हैं और आपको fill in the blanks by using, क्या यूज करके, May, Might, Can and Could. मैं चाहता हूं कि आप सबसे पहले तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें और स्क्रीनशॉट लेने के बाद में आप खुद जो है इसको सबसे पहले सॉल्व करें, क्योंकि आप खुद सॉल्व करोगे ना तो आपको वाकई में पता चलेगा कि आप जो है आ, कितने पानी में और आपने कितना कुछ सीखा है। आप यहां पर वीडियो को रोक दे, पहले सॉल्व कर ले, उसके बाद मैं आंसर्स बताता हूं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, blank you please wait for five minutes. अब सामने वाले से आप क्या कर रहे हो, रिक्वेस्ट कर रहे हो, और पर्सन में भी क्या है, यू है, तो can you wait for five minutes, could you wait for five minutes, may you wait for five minutes, might you wait for five minutes. The right answer will be could you wait, क्योंकि सेकंड पर्सन है, अभी आपको बताया था Could का उपयोग यू के साथ होता है रिक्वेस्ट करने में। When he was young, जब वो यंग था, ही blank run very fast, वो बहुत तेजी से दौड़ सकता था।
किसकी बात कर रहे हो? पास्ट की एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर की, तो यहाँ भी Could आएगा। Could का ये फर्स्ट यूज जो मैंने आपको बताया था, वीडियो को लगे तो रिवर्स करके देख लेना। बट नाउ अब लेकिन नहीं दौड़ सकता, तो अब नहीं दौड़ सकता, प्रेजेंट की एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर को शो अप करने के लिए Can लगता है, right. So when he was young he could run very fast but now he can not. जब वो यंग था तब तेजी से दौड़ सकता था, लेकिन अब नहीं दौड़ सकता है। He blank drive but he takes bus to go to office. वो ड्राइव कर सकता है लेकिन वो किससे जाता है? ऑफिस बस से जाता है। तो ड्राइव करना मतलब he can drive but he takes bus to go to office. Can is the right answer because we are showing his ability. उसकी कौन सी एबिलिटी शो अप कर रहे हैं हम लोग? ड्राइव करने के, लेकिन फिर भी वो किससे जाता है? ऑफिस बस से जाता है। देखो बट से हमने कॉन्ट्रास्ट क्रिएट किया है। The next, you blank at least come with us and help us in this work. अब देखो भाई, एटलीस्ट मतलब कम से कम, you know, come with us and help us in this work. कम से कम आप हमारे साथ आए और उनकी इस काम में मदद करें। तो यहाँ पर आप सामने वाले किसी व्यक्ति को कोई काम करने के लिए सजेस्ट कर रहे हो, किसी व्यक्ति को पॉसिबिलिटी बता रहे हो भाई ऐसा भी हो सकता है, ऐसा आप कर सकते हो। You may at least, ठीक है, you may at least come with us, आप कम से कम हमारे साथ आ सकते हो, and help us in this work, और इस काम में हमारी मदद कर सकते हो। सामने वाले को आप पॉसिबिलिटी मतलब उसके ऊपर छोड़ रहे हो कि आपके ऊपर निर्भर करता है। You may come with us, आप आ सकते हैं हमारे साथ, ज्वाइन कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं। तो may is the right answer guys. The next, you do this work well. अब देखो अलग ही दिख रहा है, लास्ट में मार्क लगा हुआ है, आप समझ जाइए यहाँ पर आपको लगाना है may, because this is an optative sentence guys. ये आपका एक ऑप्टेटिव सेंटेंस है, इच्छावाचक वाक्य, जिसका मतलब निकल रहा है may you do this well, ईश्वर करे आप इस काम को अच्छे से कर पाए। The next, blank you lift this box. आप सामने वाले से पूछ रहे हो कि क्या आप ये बॉक्स को उठा सकते हो, उसकी एबिलिटी, कैपेसिटी, पावर को चेक कर रहे हो। Can you lift this box. The next, I borrow, borrow की स्पेलिंग है गड़बड़ होगी, यानी ई नहीं आएगा, ठीक है। सो, uh, आई बोरो योर साइकिल, आप सामने वाले से उधार ले रहे हो साइकिल, और सब्जेक्ट में क्या है आई, तो क्या लगेगा मे या could. The right answer will be may. May I borrow your cycle, may I borrow your bicycle, क्या मैं आपकी बाइसिकल ले सकता हूं, उधार ले सकता हूं चलाने के लिए थोड़ी देर, ठीक है। ऐसे ही देखो नेक्स्ट, दिस बी ट्रू। अब सामने वाले से पूछ रहे हो कि क्या ये सही है, क्या ये सही हो सकता है, पॉसिबिलिटी की बात कर रहा हूं। May it be true, may this be true, right. तो the right answer will be, और सामने वाला आपको बोल रहा है it may not be true, it can not be true, it might not be true. अब देखो जब आप यहाँ पर ये थोड़ा सा एक ऐसा सेंटेंस है जिसमें कि दो तीन सिचुएशन सही जाएँगे, ठीक है। अगर कोई चीज की पॉसिबिलिटी नहीं है कि वो गलत होगी तो आप कहोगे it can not be true, ये सच हो ही नहीं सकता, जब आप श्योर है पूरी तरह। आप अगर कहेंगे it may not be true, मतलब कि ये सच नहीं हो सकता है, आप कम संभावना बता रहे हैं। आपने कहा it might not be true, शायद ये सच नहीं हो सकता, और भी कम संभावना बता रहा है। तो यहां पर कैन भी सही है, मे भी सही है, माइट भी सही है, कुड गलत हो जाएगा, कुड नहीं करना है आपको, ये थोड़ा सा ध्यान देना है आपको, राइट। तो ये आपका एक ऐसा सेंटेंस है जिसके तीन आंसर आएंगे, है ना। इसके बाद नेक्स्ट है शी, लेकिन तीनों के मीनिंग अलग अलग होंगे। She said that she blank do that work. अब देखो उसने कहा कि वो उस काम को कर सकती है। अब आप देखो यहां पर लिखा सेड, मैंने आपको कहा था कि पहला सेंटेंस पास्ट का तो आने वाले पास्ट के, तो आपके ऑप्शन है can, could, मे और माइट, ये चार आपके ऑप्शन है। तो भाई इसमें से कैन और मे तो आ ही नहीं सकता, या तो कुड आएगा या फिर माइट आएगा। और कोई भी व्यक्ति जब किसी काम को करने की श्योरिटी देता है तो कैन लगता है, तो कैन का पास्ट क्या होता है, could. So the right answer will be could, ठीक है। तो she said that she could do that work. Can क्यों नहीं आया? क्योंकि यहां पर सेड लिखा है भाई। ग्रामर का रूल क्या है कि पहला सेंटेंस पास्ट का तो आने वाले भी पास्ट के, एंड दैट इज वाई वो नहीं आएगा। The next we have I blank not watch my favourite movie last night, my TV was broken down. मेरा टीवी क्या हो गया था, ब्रेक डाउन हो गया था, खराब हो गया था, है ना। तो मैं मेरा फेवरेट शो नहीं देख पाया, आई कुड नॉट, नहीं देख सका, नहीं पाया। मैंने कुड का थर्ड यूज आपको बताया था कि I could not watch my favourite movie last night because my TV was broken down, क्योंकि मेरा टीवी खराब हो गया था। तो right answer will be could. The next, blank you speak English when he asked to speak in English. Okay, when he asked, जब उसने पूछा to speak in English, English में बोलने के लिए कहा आपसे, तो क्या आप इंग्लिश बोल पाए? So the right answer will be could. Could you speak English when he asked to speak in English? क्या आप इंग्लिश बोल पाए या इंग्लिश में बोल पाए जब उसने आपसे इंग्लिश में बोलने के लिए कहा, राइट right? तो कुछ इस तरीके से ये आपके आंसर्स आएंगे। अब आप देखिए कि इस ट्वेल्व में से आपके कितने नंबर आ रहा है, कमेंट करके आप मुझे बताएं कि आउट ऑफ ट्वेल्व आपने कितने गेन किए हैं, टेन आए, इलेवन आए, ट्वेल्व आउट ऑफ ट्वेल्व आपने पूरे नंबर गेन किए हैं, राइट। सो उम्मीद करता हूं डियर स्टूडेंट्स कि इस छोटे से वीडियो लेसन में आपको चार modal verb can, could, may और माइट बहुत अच्छे से डिटेल ब्रेन में गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे स्टेटस पे रख लो, लाइक जरूर कर दो और चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर लो भाई, क्योंकि ऐसे अच्छे एंटिक वीडियोस आपको और भी मिलेंगे। चलिए स्टूडेंट, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे कंटेंट के साथ में। तब तक tata bye, have a good day.